जो दुनिया की समय सबसे महेंगी रामायन है वो हमारे पास यहां पर रखी हुई है अगर यह बुग दो सो साल चार सो साल पर लहती है तो इसकी प्रिंटिंग एस इट इज रहेगी इसको तीम सोर में डिवायन किया हुआ है जैसे राम बंद्री तीम सोर में बन्दा है इसकी बहुत सारी खासित है इसके जो बॉक्स है बॉक्स है जो पेपर है और जो प्रिंटिंग है हर इक चीज इसकी बहुत में तो कून है यह आपक्स को बाश्य का पाट है जैसा इसका स्काइड है यह त्री सिचरी डिवे रोटे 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 है इस बॉक्स में जो लखी लगी वी एंडिकली अमेरीकन वालट हमने यूज की है और स्टैफरनोड इसका यूज किया हुए है जो इसको पूदन में प्रिंटिंग हुई है इसके ओर इसकी ब इसका इंपोर्टेट कॉर्णर की लिए इसके हमने ओरिजिनल स्रवास की क्रिस्तल्स लगया हुए इसकी बूटी को इन्हास करने के लिए इसके इसके परेंटिंग्स नेवर फूर सीन से इसमें हमें हिंदी और इंग्लिज बड़ी बुक में दिया हुआ है साथ में इसके यह का गुक मार्कर आता है यह सर्वाडि करकते से मैं के लिए सस्कीत मैं है एक शूटी उसके उसके मैं कि मॉकमार्कर यह मूल स्लोकाज जो है मूल पार्ट और साथ है यह बुक यह हमारी कंप्टी स्रिवास पाइन आर्ट्स रावल लिप्टेज सीवा कासी तेमिलाड़ो बीस्ट है यह ब्रैंड है वेधिक कोसकोस ब्रैंड के अंदर में हम नहीं बनाई है कि अबिटिंग इंडस्टी में हम लोग पाइनिया हैं पिंटिंग और बैंडिंग में इस में गुफण मार्क है और मूर अश्लोकाज सकता है तो थाल वी रामयान में 24,000 प्रोबी संपूर रामयान आपे इसको कह सके हैं यह अभी तक कि कह सकते हैं आपनी सबसे नहीं रामया मेहंगी रामयान इसको तीम चोर में डिवयन के भाइद आभा जय से रामदीर तीम चोरे मन रहा है हम भी राम लला के प्रार प्रतिस्था पहले आउधिया पहुच्छे हैं अपनी खूबसुरा घामयान लेके और यह रामायन है हमारे पास यहाँ 10 सिटी अविध्या में इसकी बहुत सारी खूबिया है इस रामायन में यह मैं आपको बताना चाहता हूँ और हमारे पास जो दुनिया की समय सबसे महंगी रामायन है वो हमारे पास यहाँ पर रखी हुई है और सबसे सुन्दर रामयन आप कह सकते हैं कि दुनिया की सबसे सुन्दर रामयन इस समझ अविज्या में है क्या दाम है इसका दाम 1,65,000 रुपे है क्यों इतनी महंगी है थोणा साब बताईए इसके अंदर बहुत सारी खुबिया हैं इस रामयन में इसका जो आउटर हमने बॉक्स डिजाइन किया हुआ है बॉक्स पेपर एबरिटिंग इसका मतलब सिलस्लिवार तरीके से में आपको एकर करके बताऊं तो ये बहुत खुबिया भरी हुई है इस रामयन में मैं बॉक्स आपको स्टार्ट करता हूँ बॉक्स के टॉप वाला जो फ्लोर तीन फ्लोर का बॉक्स है जैसे राममंदिर तीन फ्लोर का बन रहा है इसी हिसाब से इसको भी डिजाइन किया हुआ है टॉप बॉक्स के टॉप वाला फ्लोर जा हुआ हुआ है स्टेंड का है, बुक को स्टेंड में रखके हमें पढ़ सकते हैं, पहला जो फ्लोर बालकांड और अध्यकांड की बुक है, बॉक्स का जो भूड है वो अमेरिकन वॉलनट उसमें यूज किया गिया है, और इसमें स्रवास की क्रिस्टल्स हमने लगाए हुए है, इसकी प्रॉक में यूज की हूए है, और इसको फ्रांस में पेपर बना होा है, इसका एकि प्र्चाइड प्रीपर प्रिंटिंग करते हैं, 400-500 साल तक अगर बुक रहती तो as it is रहेगी, इसकी प्रिंटिंग फेड नहीं होगी, तो मतलब ये 400 साल तक बुक ऐसे ही रहेगी, बिलकुल 400 साल तक इसको समाल के रख सकते हैं, इसका सुन्दर सा केस बना हुआ है, बुक रख रहेगा, तो ये सुर नहीं देखने को मिलता है, ना चाहते हुए भी आदमी का मन करेगा कि मैं कुछ पड़ू इस वैसे, तो पूरी रमायणा बहुत बढ़ी है, आपने इसको किस तरह से तीन बाक्स में अभिवाय किया, कितने, पूरी रमायणा, संपूर रमायणा है ये, 24,000 पूरे इस लोग किया हुए, जो मूल पार्ट करते हैं लोग पारायन करते हैं डेली बेसेश्ट पर, उसके लिए संस्कृत में अलग से मूल की किताबें दी हुए है, टोटल छे किताबें हैं मूल पार्ट करने के लिए, और जो बड़े वोल्यूम की बात करें, बड़ी वाले तीन किताब में है अरेने कांड किसकंदा कांड सुंदर कांड दूसरी किताब में उत्तर कांड और युद्ध कांड तीसरी किताब में किताब में शुदू अरेन उत्तर की अरे पान।